Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 11.2 से क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे। फाइंड द मिसिंग वैल्यूज। एक टेबल दिया हुआ है आपको, यहाँ पे बेस और ये हाइट और एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, यानी इस टेबल के अंदर आपको किसी पैरेललोग्राम का एरिया दे रखा है, उसकी हाइट और उसकी बेस दे रखी है। कहीं कहीं पे बेस और हाइट का जो कॉलम है वो मिस है, तो वो आपको निकालना है। तो पहले पार्ट को देखिए, यहाँ पे बेस दे रखा है 20 सेंटीमीटर, हाइट यहाँ पे ब्लैंक दे रखी है, यानी इसमें आपको हाइट ही निकालनी है, और एरिया ऑफ पैरेललोग्राम यहाँ पे दे रखा है। तो जब आपको एरिया ऑफ पैरेललोग्राम दे रखा हो और बेस या हाइट में से कोई भी एक चीज निकालनी हो, तो पहले आप बेस और हाइट का जो ना फॉर्मूला तैयार कर लें। वो क्या होगा वो देखिए, base into height, base into height होता है पैरेललोग्राम का एरिया। ये हो गया। अगर यहां से मुझे सिर्फ बेस चाहिए तो बेस के लिए एरिया को डिवाइड कर दिया जाएगा हाइट से, क्योंकि ये इक्वेशन बन रही है। यहां पे बेस चाहिए और हाइट मल्टीप्लाई में है तो दूसरी तरफ जाके डिवाइड हो गया, तो बेस का सिंपल फॉर्मूला बन गया एरिया डिवाइडेड बाय हाइट। इसी तरह से अगर आपको हाइट निकालनी हो कहीं पे, तो फिर हाइट को यहां पे छोड़ देंगे अकेला, एरिया अपनी ही जगह पे रहेगा, तो फिर ये बेस से डिवाइड हो जाएगा। तो ये दो फॉर्मूले बने, बेस निकालना है तो एरिया को हाइट से डिवाइड कर देना और हाइट निकालनी है तो एरिया को बेस से डिवाइड कर देना। अब तक आपके फॉर्मूले याद भी हो गए होंगे। चलिए फर्स्ट पार्ट से शुरू करते हैं। फर्स्ट पार्ट के अंदर ये जो ए पार्ट है, यहाँ पे हाइट निकालनी है आपको, तो मैं डायरेक्ट फॉर्मूला ही लिख लेता हूं। पहले हाइट निकालनी है तो हाइट का फॉर्मूला हो जाएगा एरिया डिवाइडेड बाय बेस। अब वैल्यू पुट करते हैं, तो एरिया तो है यहाँ पे 246 सेंटीमीटर स्क्वायर और बेस है 20, ये 20 सेंटीमीटर। अब इसमें मैं काटना शुरू करता हूं तो दोनों नंबर मेरे यहाँ पे 2 से डिवाइड हो रहे हैं। ये पहले तो मैं एक सीएम से सीएम काट सकता हूँ, यहाँ पे सीएम दो बार है ना, तो जो भी आंसर आएगा वो सीएम में आएगा, वो हम लास्ट में लिख लेंगे। नंबर पे सिर्फ फोकस करते हैं। ये दोनों 2 से डिवाइड हो रहे हैं, 20 को 2 से डिवाइड करूंगा तो 10 आ जाएगा और 246 को 2 से डिवाइड करूंगा तो ये 12 और ये 3, यानी 1 2 और ये 3 आएगा। आप करके देख लेना डिवाइड, यही आएगा। अब 123 को 10 से डिवाइड करेंगे तो सिर्फ क्योंकि नीचे 0 है तो एक अक्षर छोड़ के पॉइंट लग जाएगा। 100 से 10 से डिवाइड करने में ज़्यादा मेहनत तो करनी होती नहीं है, सिर्फ डेसिमल ही लगाना होता है। तो यहाँ पे 1 2 3, नीचे एक 0 है तो पीछे से एक अक्षर छोड़ के पॉइंट लग जाएगा। और ये हम हाइट निकाल रहे हैं तो हाइट जो है ना एक ही डायमेंशन होती है, तो सिर्फ सीएम लिखा जाएगा। याद रहे बेस हो चाहे हाइट हो, वहां पे सिर्फ सीएम में लिखा जाएगा क्योंकि वो लंबाई होती है, जो एरिया होता है वो सीएम का स्क्वायर होता है। तो ए पार्ट हो गया है आपका। चलिए इसके बाद बी पार्ट पे चलते हैं।
बी पार्ट के अंदर आपको निकालना है, यहाँ बेस के कॉलम खाली है और हाइट में 15 लिखा हुआ है और एरिया में 154.5 सेंटीमीटर स्क्वायर लिखा हुआ है। तो बेस निकालना है मेरे को बी में, तो बेस का ही मैं फॉर्मूला लिखूंगा। तो बेस हो जाएगा area divided by height. Area की वैल्यू है यहाँ पे 154.5 और ये है हाइट 15। यूनिट में नहीं लगा रहा हूं ताकि सॉल्व करने में आसानी रहे, यूनिट हम लास्ट में लगा लेंगे। अब जब इस तरह का आपका क्वेश्चन हो, ये तो डेसिमल में है और ये यहाँ पे पूरा पूरा होल नंबर है, तो सिंपली इसको डिवाइड कर लेते हैं हम। डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 154.5 और ये 15 हो गया। 15 वन ज़ार 15 पूरा पूरा चला गया, ये ज़ीरो आ गया, ऊपर से 4 उतारा तो 4 तो छोटा पड़ रहा है 15 से। जब यहाँ छोटा नंबर होता है तो टेबल 0 तक पढ़ना पड़ता है, तो 15 ज़ीरो ज़ार ज़ीरो माइनस करेंगे तो अब ये 4 आ गया, ऊपर से 5 उतारेंगे और क्योंकि यहाँ पे अब डेसिमल आ गया है बीच में तो हम यहाँ डेसिमल भी लगा देंगे आंसर में। अब ये 45 बन गया है, 15 थ्री ज़ार होता है 45, पूरा चला गया, आंसर नीचे 0, ये खत्म। तो इसका पूरा पूरा जब हमने डिवाइड किया तो 10.3 आ गया ये, और क्योंकि ये बेस है तो इसमें सिर्फ सेंटीमीटर लिखना है, यहाँ पे सेंटीमीटर का स्क्वायर होगा एरिया में, यहाँ सीएम होगा और बेस निकला है तो ये सेंटीमीटर। ये बी पार्ट हुआ। बी के बाद चलते हैं सी पार्ट के ऊपर। सी पार्ट के अंदर देखिए यहाँ बेस की जगह खाली छोड़ रखी है, that means आपको बेस निकालना है। हाइट 8.4 सेंटीमीटर दे रखी है, एरिया दे रखा है पैरेललोग्राम का 48.72 सीएम स्क्वायर। तो बेस निकालना है तो बेस का ही फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो बेस हो जाएगा एरिया डिवाइडेड बाय हाइट। तो एरिया दे रखा है यहाँ पे 48.72 सेंटीमीटर का स्क्वायर और हाइट दे रखी है यहाँ पे 8.4 सेंटीमीटर। पहले तो ये मैंने गिवन ही लिख लिया, अब अगले स्टेप में इसे सॉल्व करते हैं। तो 4872, ये पॉइंट के बाद दो नंबर है ना, तो इसका मैं डेसिमल हटा लेता हूं तो नीचे मुझे 100 लगाना पड़ेगा। इसी तरह से यहाँ पे 8.4 है तो नीचे वाले का जब मैं डेसिमल हटाऊंगा तो पॉइंट के बाद एक नंबर है तो ऊपर मैं 10 लगा लूंगा। जब भी आपके ऊपर नीचे के नंबरों में डेसिमल्स हो तो सबसे पहले ये किया करें कि उनके आप डेसिमल हटा लो। हटाने का तरीका ये है कि पॉइंट के बाद अगर दो नंबर है ऊपर वाले में तो नीचे आप 1 और दो जीरो इससे डिवाइड कर दो, और नीचे वाले का अगर पॉइंट हटाना है तो देख लो कि पॉइंट के बाद कितने नंबर है, तो ऊपर उतने ही 1 और 0 से मल्टीप्लाई कर दो। पॉइंट के बाद एक नंबर है तो यानी कि एक जीरो यानी कि 10 से, दो है तो 100 से।
अब पूरा ये पॉइंट आपके खत्म हो गए, देख लीजिए दोनों नंबर में। अब इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे तो थोड़ा आसान रहेगा करना। तो जीरो से तो जीरो कट गया, ऊपर ऊपर ये हो गया है फोर एट सेवन टू और नीचे एट फोर मल्टीप्लाई टेन से करेंगे तो एट हंड्रेड फोर्टी हो गया ये। अब इसे काटने के बजाय अगर आप सीधा डिवाइड ही कर दो तो बेहतर है, आपका टाइम बच जाएगा, सीधा डिवाइड में आपका आंसर आ जाएगा। तो डिवाइड यहां कर लेते हैं, फोर एट सेवन टू को डिवाइड कर लेते हैं एट हंड्रेड फोर फोर्टी से। तो एट हंड्रेड फोर्टी, यहां मैं देख रहा हूं कि पहले तीन नंबर अगर लेता हूं तो ये तो एट हंड्रेड से छोटे हैं, तो मुझे चारों नंबर लेने पड़ेंगे। तो एट सिक्स आर फोर्टी, एट हंड्रेड होगा, लेकिन यहाँ फोर्टी और यहाँ सेवेंटी टू है तो ये तो छोटा पड़ जाएगा। तो सिक्स की जगह मैं ट्राई करता हूँ कि इसको मैं फाइव पे ले लूँ। एट हंड्रेड फोर्टी को फाइव से ट्राई करता हूँ, एट हंड्रेड फोर्टी को फाइव से मल्टीप्लाई करता हूँ, फाइव जीरो ज़ार जीरो, फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी और ये टू आ गया, फोर्टी फोर्टी टू आ गया, फोर्टी टू हंड्रेड ये फाइव पे जाएगा तो यहाँ फोर्टी टू हंड्रेड हो जाएगा, टू आ गया, यहाँ पे ये सेवन आ गया, यहाँ पे ये सिक्स आ गया। अब आगे कोई नंबर तो है नहीं तो पॉइंट हम यहाँ लगा लेंगे और एक जीरो लगा लेंगे। अब नंबर पे फोकस करते हैं, ये 800 समथिंग है और ये 6700 समथिंग है, तो 8 के टेबल में एट एट ज़ार सिक्सटी फोर होता है। तो मैं ट्राई कर लेता हूं कि 8 से ये बात बनेगी कि नहीं बनेगी। तो 840 को मैं 8 से मल्टीप्लाई कर लेता हूं, यहां पे कर लेते हैं 840 मल्टीप्लाई बाय 8, एट जीरो ज़ार जीरो, एट फोर ज़ार थर्टी टू का टू और ये थ्री हो गया, एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में थ्री जोड़ा तो सिक्सटी सेवन हो गया। ये एट पे पूरा पूरा जा रहा है तो एट लगा लेते हैं यहाँ पे और ये सिक्स सेवन टू जीरो पूरा डिवाइड हुआ है, तो इसका जो आंसर यहाँ पे आ रहा है ये हो जाएगा 5.8 और ये बेस निकाला है तो ये सेंटीमीटर लिखा जाएगा। चलिए सी के बाद डी पार्ट करते हैं। डी पार्ट के अंदर बेस दिया हुआ है 15.6 सेंटीमीटर, हाइट का बॉक्स खाली छोड़ रखा है, that means आपको हाइट निकालनी है, और एरिया दे रखा है 16.38 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्योंकि हाइट निकालनी है तो हाइट का ही हम पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं। तो हाइट हो जाएगी area divided by base, value भर लेते हैं। एरिया की जगह लिखना है 16.38 सेंटीमीटर स्क्वायर और यहाँ बेस की जगह लिखना है 15.6 सेंटीमीटर। अब दोनों में डेसिमल है ना, तो मैंने बताया कि डेसिमल आप पहले हटा लिया करें, तो अगले स्टेप में हम यही करेंगे। ये 16.38 को 1638 मैंने डेसिमल हटा लिया, दो नंबर थे तो नीचे वन लगा के दो जीरो यानी कि 100 से डिवाइड कर लेंगे। इसी तरह से 15.6 पॉइंट के बाद एक नंबर है तो इसका डेसिमल हम गायब कर देंगे, एक नंबर है आगे तो ऊपर वन और ये एक जीरो यानी कि टेन से इसको ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे। अब सॉल्व कर लेते हैं, ये एक जीरो से एक जीरो कट गया और ऊपर one six three eight multiply one तो ये वन सिक्स थ्री एट ही हो गया और नीचे 156 को 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1560 हो गया। अब इसे काटने के बजाय, काटने में आपको बार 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 डिवाइड ही करना पड़ेगा तो वो टाइम वेस्ट ही होगा, बेहतर है कि इसको डिवाइड ही कर लेते हैं। तो हम डिवाइड कर लेते हैं 1638 को, 1638 को 1560 से, 1560 से, तो ये 1 पे जाता हुआ मुझे दिख रहा है। 1561 ज़ार 1560 हो गया, यहाँ 8 में से 0 गया 8, 13 में से 6 जाएगा तो 7 आएगा, 5 में से 5 गया 0, 1 में से 1 गया 0, तो 7 8 हो गया यहाँ पे। अब 7 8 के अंदर मुझे टेबल चलाना है तो पहले पॉइंट लगा के यहाँ 0 लगाना पड़ेगा क्योंकि आगे तो कोई नंबर है ही नहीं। अब ये 780 हो गया है, यहाँ पे 1560 है, ये नंबर अभी भी छोटा है, तो जब छोटा होता है तो टेबल हम 0 तक पढ़ते हैं, तो 1560 को 0 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 0 ही आएगा। माइनस करें तो 0 आ गया, 8 आ गया, 7 आ गया। अब क्योंकि यहाँ पॉइंट लगाया हुआ है हमने तो यहाँ पे एक 0 हम लगा सकते हैं, ये मैंने लगा लिया। अब ये 1500 समथिंग है और ये 7800 समथिंग है, तो 15 फाइव ज़ार होता है 75, तो मैं इसे 5 से ट्राई कर लेता हूँ कि क्या 5 से ये चला जाएगा, तो कर लेते हैं। 1560 को 5 से मल्टीप्लाई करूं तो फाइव ज़ीरो ज़ार ज़ीरो, फाइव सिक्स ज़ार थर्टी का ज़ीरो और ये 3 हो गया, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव और थ्री ट्वेंटी एट हो गया, 2 कैरी आ गया, फाइव वन ज़ार फाइव और सिक्स सेवन, सेवन एट ज़ीरो ज़ीरो, ये 5 पे पूरा चला गया तो यहाँ 5 आ जाएगा और ये सेवन एट ज़ीरो ज़ीरो पूरा डिवाइड हो गया, तो 1.05 इसका आंसर आया है। तो ये हो गया 1.05। सवाल सेंटीमीटर में है और हाइट निकाल रहे हैं तो ये सेंटीमीटर लिखी जाएगी। तो लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।